Hello everyone. So we are solving the back exercise of the chapter Alcohols, Phenols and Ethers and today we will discuss question number 25. So the question says illustrate with examples the limitations of Williamson synthesis for the preparation of certain types of ethers. आपको बतानी है Williamson synthesis की limitations और एक एग्जाम्पल देना है, ठीक है। Williamson synthesis में क्या होता है बेटा, आप लेते हैं दो चीजें, एक आपके पास होता है alkoxide ion R O N A, ठीक है, एंड एक आपके पास होता है alkyl halide, let's say R dash X, ठीक है। S N two mechanism follow करता है ये। S N two mechanism follow करने का मतलब है कि ये जो आपके पास है alkoxide ion R O minus, ये बैक साइड से अटैक करेगा यहाँ पर और यहाँ से ये एक्स माइनस बाहर, तो आपको यहाँ पर क्या मिलता है ether R O R dash and साथ में एन ए एक्स, ठीक है। ऐसे आप सिमेट्रिकल Ethers भी बना सकते हैं और अनसिमेट्रिकल Ethers भी बना सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें इसकी लिमिटेशन की, तो इसके लिमिटेशन में सबसे पहला पॉइंट क्या है बेटा, यहां पर ये जो एल्काइल हैलाइड आपने लिया ये होना चाहिए प्राइमरी एल्काइल हैलाइड। क्यों? क्योंकि अगर आप सेकेंडरी और टर्शरी एल्काइल हैलाइड्स लेंगे तो बैक साइड से जो अटैक है वो उस पर पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप टर्शरी एल्काइल हैलाइड्स को यूज करके Williamson synthesis नहीं करा सकते। हम इसको लिखेंगे कैसे, इसको समझने के लिए हम यहां पर एक एग्जाम्पल लेते हैं बेटा। आपने क्या किया, आपने लिया सी एच थ्री, ये कार्बन, और ये सी एच थ्री, यहाँ पर भी C H three and this is O N A. ये क्या लिया बेटा हमने, this is tertiary butoxide ion and साथ में यहाँ पे लिया एक alkyl halide C H three B R. तो क्या मिलेगा प्रोडक्ट में, देखो क्या मिलेगा बेटा, ये ओ माइनस अटैक करेगा यहाँ पर और ये बी आर बाहर। तो हम क्या करते हैं, सीधा यहाँ पर प्रोडक्ट लिख लेते हैं। This is C H three carbon, ये यहाँ पर आएगा C H three C H three oxygen, और ऑक्सीजन ने अटैक कहाँ पे किया था, ऑक्सीजन कहाँ से जुड़ेगा बेटा, इस वाले कार्बन से। तो यहां पर हम लिख देंगे सी एच थ्री, साथ में बाहर क्या जाएगा एन ए बी आर, ठीक है, क्योंकि ये बी आर माइनस यहां से चले जाएगा बाहर। This is primary alkyl halide. तो आपको जो प्रोडक्ट मिला वो क्या है, this is an ether, done. लेकिन अगर हम यहीं पर इस सिचुएशन में एल्कोक्साइड आयन और एल्काइल हैलाइड को उल्टा कर दें, उल्टा करने का मतलब क्या हुआ, देखो आपने जो एल्कोक्साइड आयन है वो अब आपने लिया C H three O N A, right, and alkyl halide आपने लिया टर्शरी एल्काइल हैलाइड, मतलब यहां पर ये कार्बन सी एच थ्री, ये CH3, ये CH3 and this is Br। अगर आप इस सिनेरियो में रिएक्शन करवाएंगे तो यहां पर क्या होगा बेटा, इस O माइनस को अटैक करना पड़ेगा बैक साइड से इस कार्बन पर, और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर ये है इतना स्टेरिक हिंड्रेंस, इस वजह से एल्कोक्साइड आयन बैक साइड से अटैक नहीं कर पाएगा, मतलब ये एज अ न्यूक्लियोफाइल यहां पर काम नहीं करेगा। किस तरह से काम करेगा ये बेटा, ये यहां पर काम करेगा as a base, this will act as a base. अब बेस की तरह काम करेगा तो क्या होगा, यहां पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की जगह यहां पर हो जाएगी एलिमिनेशन रिएक्शन। एलिमिनेशन रिएक्शन कैसे करते हैं, बीटा एलिमिनेशन याद है आपको, फर्स्ट चैप्टर में खूब पढ़ा है हमने। तो यहां पर हम एक हाइड्रोजन को लिख लेते हैं बाहर। क्या होगा बेटा, ये जो बेस है ये एब्स्ट्रैक्ट करेगा ये वाला प्रोटॉन, एंड यहां से ये वाला बॉन्ड शिफ्ट होगा यहां पर, एंड ये बी आर माइनस बाहर। तो प्रोडक्ट में आपको मिलेगा alkene, C H three, this is carbon, यहां पर ये डबल बॉन्ड C H two and यहां पर सी एच थ्री, ये मिला। तो इसको और अच्छे से लिखने के लिए हम इस सी एच थ्री को लिख लेते हैं यहाँ पर, सी एच थ्री प्लस बाहर क्या मिलेगा बेटा, बाहर आपको मिल जाएगा सी एच थ्री ओ एच। ठीक, अब आप देखो प्रोडक्ट में क्या मिला आपको, आपको चाहिए था ईथर, लेकिन यहां पर आपको मिला है एक एल्कीन। क्यों मिला, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहां पर रिएक्शन कौन सी हुई है, यहां पर हुई है बेटा एलिमिनेशन रिएक्शन। तो जब भी आप Williamson synthesis में कोशिश करेंगे टर्शरी एल्काइल हैलाइड लेकर ईथर बनाने की, तो वहां पर आपको ईथर तो नहीं मिलेगा, क्या मिलेगा, सिर्फ एल्कीन मिलेगा। ठीक है, तो ये एक लिमिटेशन है Williamson synthesis की कि आप जो ईथर बना रहे हैं तो वो ईथर आप सिर्फ प्राइमरी एल्काइल हैलाइड को लेकर ही बना सकते हैं। ठीक है बेटा, ये बात समझ आ गई। आप चाहे तो एक लाइन में यहां पर लिख सकते हैं, ये लिखा हमने यहां पर, Williamson synthesis cannot be employed for tertiary alkyl halides as they yield alkenes instead of ethers. ऐसा क्यों? Because elimination reaction competes over substitution reaction. ठीक है बेटा, क्वेश्चन समझ आया ये। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए बाय बाय।